आइए दोस्त, आज मैं जानता हूँ कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। सबसे पहले हम वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में बताने जा रहा हूँ। ओके, आप पूरा धैर्य से बैठेंगे और ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि इसमें सबसे पहले हम वेब जो है, वर्ल्ड वाइड वेब की जो हिस्ट्री है ना, इसकी हिस्ट्री के बारे में बताने जा रहा हूँ। ओके, ध्यान से सुनेंगे। जैसा कि आपको पता है, जो वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कार से पहले इंटरनेट का प्रयोग बहुत ही कठिन था। ओके, इस पर उपलब्ध सूचनाओं को खोजना तथा इसको प्रयोग में लाना बहुत कठिन था। इंटरनेट पर उपलब्ध फाइलों को ढूंढना तथा उसे डाउनलोड करने के लिए आपके लिए एक स्किल की ज़रूरत थी। ओके, स्किल का नाम था यूनिक्स। यूनिक्स जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसके अलावा आपको एक विशिष्ट टूल की आवश्यकता पड़ती थी। यानी हमें इंटरनेट को यूज करने के लिए हमें बहुत अच्छी स्किल की ज़रूरत होती थी। इसके अलावा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की बहुत ही ज़्यादा नीड होती थी। यानी जिसके पास यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को ऑपरेट करने आता था वही केवल इंटरनेट का यूज कर पाता था। तो आप ध्यान रखेंगे इस बात को कि जैसा कि आपको पता है जो डब्लू डब्लू है, डब्लू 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 के जो फादर हैं टिम बर्नर्स ली जी हैं। ओके, तो आप ऐसे कह सकते हैं, ओके, टिम बर्नर्स ली को हम वर्ल्ड वाइड वेब का जनक यानी father of world wide web कहा जाता है। ओके दोस्त, बर्नर्स जो हैं ये European organisation for nuclear research में, ये स्विट्जरलैंड में है, वे कार्य कर रहे थे। ओके, हमेशा वह इंटरनेट का प्रयोग करने की जटिल विधि से बिल्कुल निराश हो चुके थे, क्योंकि आपको बता दिया था कि जो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का जिसके पास यूज कर पाता था वही लोग केवल ही इंटरनेट को ऑपरेट कर पाते थे। ओके, हमेशा वो निराश हो जाते थे और उनके मन में हमेशा बना रहता था कि हम क्या करें, ठीक है, जो इंटरनेट की उपलब्ध सूचनाएँ हैं ना उसको आसानी से हम कलेक्शन कर पाएँ एक जगह, ताकि हम आसानी से उसको एक्सेस कर पाएँ। ये इनके पास हमेशा ये बना रहता था। तो धीरे धीरे इन्होंने इनके मन में यही हमेशा काम करते करते ये लगा रहता था कि हम क्या करें क्या ना करें। ओके, हमेशा वो इंटरनेट का जो यूज हमेशा ये करते थे बर्नर्स जी ने, ये अपने मित्रों के लिए अगर मान लीजिए कोई फाइल को देना होता था, जो इसको रिसर्चर थे, जो दोस्त इनके रिसर्चर हुआ करते थे, उनको फाइल को सेंड करने में हमेशा मतलब ये यूज करते थे इंटरनेट का। इनको काफ़ी प्रॉब्लम होता था इंटरनेट को एक्सेस करने में। ओके, फिर बात आती है, ठीक है, ये 1989 में, ठीक है, ये 1989 में आते हैं। फिर आप एक इनके मन में एक विचार आता है कि हम क्या करें, एक ऐसे प्रोग्राम को मतलब वो रचते हैं, डेवलपमेंट करते हैं जो ये WWW होता है, यानी वर्ल्ड वाइड वेब होता है, ठीक है। इसका डेवलपमेंट कर लेते हैं और फिर उसी ऑर्गेनाइजेशन में जिसमें आप काम कर रहे होते हैं, European organisation for the nuclear research में, ठीक है, तो अपना ये प्रस्ताव रखती हैं। प्रस्ताव रखते हैं तो इनको क्या होता है कि उस प्रस्ताव को वो मंजूरी दोबारा नहीं मिलता, मतलब मंजूरी उनको नहीं दी जाती है कि आपका प्रोग्राम अच्छा है कि नहीं है, इसको मतलब इनको हटा दिया जाता है। फिर फिर क्या होता है, एक इनके मित्र हुआ करते थे, इनका नाम है रॉबर्ट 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 कैलियो करके थे, नाम था कैलियो, ओके, कैलियो कैलियो थे। और इनके अपने मित्र के साथ इन्होंने फिर ये दोबारा उसको मतलब देखते हैं कि हमारे प्रोग्राम में क्या कमियां रहती हैं, उसको सुधार करके फिर प्रस्ताव देते हैं और इनको अंततः क्या होता है, इनको फिर इस प्रोग्राम को स्वीकृति मिल जाती है और हमें आज के डेट में इंटरनेट का प्रयोग करना इतना आसान बना दिया, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग इंटरनेट का इतने अच्छे ढंग से यूज कर पा रहे हैं। ओके दोस्त, तो आइए हम जान लेते हैं कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। जैसा कि आप बहुत सिंपल सा बात है, यहाँ ध्यान रख सकते हैं कि क्या-क्या इसको कहते हैं। यहाँ लिखा होगा world wide web is also known as the web, यानी हम वर्ल्ड वाइड वेब को वेब के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? वेब के नाम से जाते हैं। इसके अलावा क्या होता है, यह जो होता है जो इंटरलिंक्ड पेज होते हैं उसका कलेक्शन होता है, इसको हम वेब के नाम से जानते हैं। और इंटरलिंक्ड जो पेज होते हैं उसका कलेक्शन होता है, okay, which display a variety of information that can access via the internet. Okay, हम वैरायटी ऑफ इंफॉर्मेशन हम इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, जिसको कि हम वर्ल्ड वाइड वेब कहते हैं। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि जो वर्ल्ड वाइड वेब होता है एक प्रोग्राम्स होता है। क्या होता है? प्रोग्राम्स होता है। प्रोग्राम्स हम भी कह सकते हैं, यह होता है प्रोग्राम होता है। क्या होता है? प्रोग्राम्स होता है। ये प्रोटोकॉल होता है। जो प्रोटोकॉल होता है सेट ऑफ रूल होते हैं, जैसा कि आपको पता है। जो प्रोग्राम्स होते हैं वो सेट ऑफ इंट्रैक्शन होते हैं, इंस्ट्रक्शन होता है। इसके अलावा यह हमको multimedia okay and hypertext file को क्रिएट करने के लिए अलाउ करता है। क्या करता है? यह मल्टीमीडिया एंड हाइपरटेक्स्ट फाइल को भी क्रिएट करने के लिए हमको अलाउ करता है। इसके अलावा इंटरनेट पर ये पेज को लिंक कराने के लिए भी मदद करता है, साथ साथ में इसको डिस्प्ले करने के लिए भी हमको अनुमति देता है, जिसको कि हम वर्ल्ड वाइड वेब कहते हैं। इस ध्यान में माइंड में रखेंगे कि ये डब्लू डब्लू का हम जनक कह सकते हैं, जो father of world wide web हैं, टिम बर्नर्स ली जी हैं। और यह जो है आपको बता दिया, जब ये डब्लू डब्लू का जब विकास हुआ 1989 में, और यहीं से हमारा जो होगा इंटरनेट का यूज करना आसान हो गया, जो मैं पहले ही इतिहास के बारे में बता रखा था। अगर डब्लू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब नहीं आया होता तो हम लोग इंटरनेट इतने अच्छे ढंग से हम लोग एक्सेस नहीं कर पाते और इंटरनेट को हम ऑपरेट नहीं करा पाते। ये बहुत अच्छा है कि इन्होंने टिम बर्नर्स ली जी ने इतने अच्छे वर्क को परफॉर्म किया, जो हम लोग आज अपने डेली लाइफ में इंटरनेट का यूज कर पा रहे हैं। ओके, थैंक यू दोस्त।